डिजिटल india अभियान से देश के आम नागरिकों की सुविधा तो बढ़ ही रही है, साथ ही ये भ्रष्टाचार को कम करने और सरकारी लेन देन में पारदर्शिता का साधन भी बन रहा है। पहले सरकारी विभागों की खरीदारी को लेकर किस प्रकार शक और शिकायतें सामने आती थी, अब केंद्र सरकार ने अपने विभागों के लिए खरीदारी की एक नई पारदर्शी व्यवस्था बनाई है। केंद्र सरकार ने गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस यानी GeM GEM नाम से एक पोर्टल बनाया है और मैं आप सबसे चाहूंगा कि आप इसका भरपूर फायदा उठाइए। उत्तर प्रदेश के छोटे छोटे कारोबारी भी इसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं। इसके माध्यम से देश का कोई भी छोटे से छोटा कारोबारी अपना प्रोडक्ट केंद्र सरकार को, राज्य सरकारों को सीधे बेच सकता है। इसका बड़ा लाभ सामान्य से सामान्य गृहिणियों से लेकर हमारे एमएसएमई से जुड़े उद्यमियों को हुआ है। साथियों, छोटे, लघु, मझले उद्योग यानी एमएसएमई के लिए तो ये बेहतरीन प्लेटफॉर्म सिद्ध हो रहा है। हाल में ही एमएसएमई सेक्टर को के लिए जो 12 दिवाली गिफ्ट का ऐलान किया गया था, उसमें GeM का एक बड़ा रोल है। बड़ी कंपनियों के पास छोटे उद्यमियों का पैसा न फंसे, कैश फ्लो न टूटे, इसके लिए केंद्र सरकार की सभी कंपनियों को GeM से जुड़ना अनिवार्य किया गया है। इतना ही नहीं, डिजिटल सेवाओं की शक्ति के माध्यम से ही एमएसएमई को ऋण लेने में असुविधा ना हो, इसके लिए ऑनलाइन ऋण स्वीकृत किए जा रहे हैं। और आपको खुशी होगी, आप में से बहुत लोगों ने इसका फायदा लिया होगा। सिर्फ 59 मिनट में, 59 मिनट में एक करोड़ रुपए तक के ऋण ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से स्वीकृति देने का काम चल रहा है, सफलतापूर्वक चल रहा है। वरना एक करोड़ का लोन लेना है तो पता नहीं कितने जूते घिस जाते होंगे। आज 59 मिनट में ये काम हो रहा है। साथियों, देश में एमएसएमई को सशक्त करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। सरकार का प्रयास है कि जितने भी एमएसएमई हैं, जीएसटी से जुड़े रहे हैं, उनको बैंकों से लोन लेने के लिए बहुत मशक्कत न करनी पड़े, वो ऑनलाइन इसको देख करके काम आगे बढ़ सकता है। सिर्फ जीएसटी और अपने रिटर्न के दस्तावेजों के माध्यम से या ऑनलाइन रिकॉर्ड देखने के बाद बैंक खुद ही ऋण के लिए संपर्क करे। ये तमाम प्रयास देश में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुनिश्चित कर रहे हैं, जिससे व्यापार और कारोबार में आसानी हो रही है, युवाओं को रोजगार के अवसर मिल रहे हैं। साथियों, काशी और पूर्वांचल सहित संपूर्ण पूर्वी भारत में आधुनिक सुविधाएं और उद्योगों के लिए बेहतर माहौल बनाने का काम व्यापक स्तर पर चल रहा है। प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा योजना के तहत गैस पाइपलाइन बिछाई जा रही है। इससे घरों की रसोई से लेकर खाद कारखानों तक के लिए गैस मिलनी शुरू हो चुकी है। वाराणसी में भी इस सस्ती रसोई गैस की योजना से हजारों घर जुड़ भी चुके हैं।